तो स्वागत है आप सबका Comic Starer चैनल पे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं राज कॉमिक्स में तिरंगा का एक और कॉमिक विशेषांक मौत का टिकट। तो चलिए शुरू करते हैं। संजय गुप्ता पेश करते हैं मौत का टिकट। सड़क को रौंद कर भागते हुए इन कदमों की तेज़ी को देखकर कोई भी कह सकता है कि इन कदमों में सारे जहां की सड़कों को रौंद डालने की इच्छा भरी हुई थी। लेकिन सिर्फ इच्छा से क्या होता है, ऐसा करने के लिए दमखम भी चाहिए होता है, ताकत भी चाहिए होती है। और उन कदमों की लड़खड़ाहट बता रही थी कि उनमें दमखम और ताकत की कमी है, कमी थी। इतनी ज़्यादा कि अब वे कदम एक इंच पर सड़क को नहीं नाप सकते थे। पैरों के साथ छोड़ देने के साथ ही उनके सहारे पर टिका शरीर गिरने के लिए लहरा उठा, लेकिन वह शरीर सड़क पर गिर जाता उससे पहले ही उसे दो हाथों का सहारा मिल गया। तिरंगा के थे वे दो हाथ। इस पर बड़ी बेरहमी से वार किए गए हैं। यह सर्कल डाकघर से निकल रहा था, इसलिए इस पर वार करने वाले नहीं यहीं वहीं कहीं होंगे। यहाँ तो कोई नहीं है, हर तरफ से सन्नाटे ने अपने पैर पसारे हुए हैं। मुझे अंदर जाकर तलाशी लेनी चाहिए। नहीं, फिलहाल मैं ऐसा नहीं कर सकता क्योंकि इस समय हमलावरों को तलाश करने से ज़्यादा ज़रूरी है हमले के शिकार को अस्पताल पहुंचाना। ओह, he is very serious. इसे आईसीयू में भर्ती करने का इंतजाम करो। डॉक्टरों ने अपना काम शुरू कर दिया है। अब मेरा यहाँ कोई काम नहीं। मुझे इस घटना की खबर पुलिस को देकर वापस अपने घर लौटना चाहिए क्योंकि सुबह होने वाली है। हर सुबह के साथ ही तिरंगा का काम खत्म हो जाता था। वह देशभक्त नौजवान भारत बन जाता था। लेकिन रात फिर वापस लौटती है और रात के साथ ही भारत नामक वह युवक एक बार फिर वापस अपने घर लौटता है तिरंगा बनने के लिए, क्योंकि वह जानता है कि रात में शहर में कहीं ना कहीं किसी ना किसी की ज़रूरत होती है तिरंगा की। कहीं ना कहीं किसी ना किसी को ज़रूरत होती है तिरंगा की। इतनी रात गए अंधेरे में डूबी इस गली में इस स्टार्ट मारुति वैन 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 का खड़ा होना बता रहा है कि आसपास कोई गड़बड़ है। गड़बड़ तो थी। अरे कमबख्तों, मुझ गरीब के सामान को इस तरह इधर उधर मत फेंको। उन्हें गठरी में बांधकर अपने साथ ले जाओ। कम से कम मैं लोगों को बता तो सकूंगा कि मेरे घर में डाका पड़ गया।
इससे मोहल्ले में मेरी इज़्ज़त बढ़ जाएगी, लोग मुझे अमीर आदमी समझेंगे। आओ, चुप कर, हम तेरा यह कबाड़ सामान लूटने नहीं आए। तो फिर क्या लूटने आए हो? ज़ुबान बंद कर, बहुत बोल रहा है तू। जल्दी हाथ चला यार, हमें वहाँ, वह यहाँ मिलना ही चाहिए। मिल गया। सही से देख, यही है ना? बिल्कुल यही है। चल फिर भाग यहाँ से। आ, क्या जल्दी है जाने की? आराम से चले जाना, जेल ही तो जाना है। वैसे भी तुम वहाँ कौन सा पैदल जाओगे? पुलिस बाइज्जत तुम्हें अपनी उस गाड़ी में लाद कर ले जाएगी। धाड़ आ, जिसे मैं बुलाऊँगा। खट। सॉरी भाई लोग, अभी क्या है कि प्रोग्राम में थोड़ा चेंज हो गया। अब मैं पहले पुलिस को नहीं, एंबुलेंस को बुलाऊँगा, जो तुम्हें पहले मरहम पट्टी के लिए अस्पताल पहुंचाएगी। हाँ तो भाई लोगों, अब तुम मुझे बताओगे कि तुम यहाँ क्या करने आए थे? उफ, किसी के सवालों का जवाब देने का काम इनका नहीं है, चक्री का यानी मेरा है। इसी काम के लिए मुझे इनके पीछे भेजा गया था, लेकिन मुझसे जवाब लेने के लिए आज तक कोई ज़िंदा नहीं बचा। क्यों? ओह, दो साधारण चोरों की सुरक्षा के लिए एक असाधारण पावर वाला तैनात है। इसका इसका मतलब मामला गड़बड़ है। क्या? सभी को मेरी चक्रियों ने नरक में पहुँचा दिया। जो आज तक नहीं हुआ वह आज होगा, क्योंकि सामने है तिरंगा। खाड़। तिरंगा का पूरा ध्यान चक्री पर था। इसी का उन दोनों लुटेरों ने भरपूर फायदा उठाया। बॉस का हुक्म था कि काम होने के बाद हमें एक क्षण भी वहीं वहाँ भी नहीं रुक एक क्षण भी नहीं रुकना। ओह, वो दोनों भागे जा रहे हैं। जब तक यह सामने है मैं उन्हें रोकने के लिए कुछ नहीं कर सकता। सामने कोई भी हो, मेरी चक्रियों को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। उनका काम तो काटना है। ऐसा है तो अपनी चक्री से इस खंबे को काट, क्योंकि यह खंबा काट कर तेरा दिमाग ठीक करने के लिए तेरे सिर पर गिरेगा। ओह! चक्री की चक्री से कटकर गिरा खंबा, लेकिन चक्री के सिर तक नहीं पहुँच पाया। अब किसी का चक्री तक पहुँचना इतना आसान नहीं, ना इसका और ना तेरा। ओह, उसने तो घातक चक्रियों की बरसात सी कर दी है। इनमें से एक भी मेरे शरीर तक पहुँच गई तो मुझे मूली की तरह काट देगी। इसका तो जल्दी कोई इलाज सोचना होगा। मेरी ढाल ये काम करेगी। लेकिन मैंने कहा ना, कोई चीज़ मुझ तक नहीं पहुँच सकती, जबकि मेरी चक्रियों को तुझ तक पहुँचना जबकि मेरी चक्रियों को तुझ तक पहुँचना ही पहुँचना है। अभी नहीं तो थोड़ी देर बाद। कब तक बचेगा? उसने सही कहा, अगर मैंने जल्दी इसकी चक्रियों का कोई इंतज़ाम नहीं किया तो इस जगह मेरा ज़्यादा देर तक बचे रहना मुश्किल हो जाएगा। लेकिन मैं करूँ क्या? एक मिनट, इसकी लोहे की चक्रियाँ मुझ तक ना पहुँचे इसके लिए मुझे थोड़ी सी मेहनत करनी होगी, और उसके लिए मुझे चाहिए लोहे की ये रॉड और यह वायर। तिरंगा के हाथ तार को तेज़ी से लोहे की रॉड पर लपेटने लगे।
एक पल बाद ही। तिरंगा, अब तू ठीक मेरे निशाने पर है। तेरे पास बच निकलने की कोई भी जगह नहीं है। अरे ये क्या, मेरी चक्रियाँ तिरंगा की तरफ़ जाने की बजाय उधर क्यों जा रही है? इसलिए क्योंकि इधर मेरा बनाया टेम्पररी इलेक्ट्रिक मैग्ने इलेक्ट्रिक मैग्नेट है। अब तू मुझे अपने पास पहुँचने से नहीं रोक सकता। ओह! चक्री ने तुरंत ही स्थिति को समझा, लेकिन फिर भी देर हो गई। मेरी ढाल भी एक चक्री है। देख इसका कमाल, कड़ाक! चक्री छोड़ने वाला यंत्र टूट गए, अब दांत टूटने की बारी है। मैं तेरी हड्डी पसली भी तोड़ डालूँगा। अगर तूने मुझे चुपचाप यह नहीं बताया कि तेरा बॉस कौन है और तुम सब यहाँ क्या करने आए थे। म, म, मैं, मैं कुछ नहीं जानता तिरंगा। और वो दोनों मेरे साथी भी नहीं थे। मुझे तो किसी ने उनकी प्रोटेक्शन करने के लिए रुपए दिए थे। रुपए मेरे पास पहुँच गए थे, इसीलिए मैं बिना किसी पूछताछ के उनकी सुरक्षा करने आ पहुँचा। तू झूठ बोल रहा है। म, मैं सच कह रहा हूँ तिरंगा, मेरा विश्वास करो। ओह! चल, कर लिया विश्वास। अब बेहोशी की नींद में सो जा। मामला क्या है? क्या यह आदमी बता सकता है जिसके घर पर हमला बोला गया? म, म, मुझे भी कुछ नहीं मालूम। पता नहीं कमबख्त मेरे घर में क्या करने आए थे। इतना कीमती कीमती सामान छोड़ गए और सिर्फ़ एक चिट्ठी का लिफाफा लेकर भाग गए। क्या चिट्ठी के एक लिफाफा के लिए यह सब क्या किया गया? चिट्ठी के एक लिफाफे के लिए यह सब क्या किया गया? ऐसा क्या था उसमें? तुम्हें किसने भेजा था वह लिफाफा? मेरे एक दूर के चचा ने भेजा था और उसमें उस कागज़ के सिवा कुछ भी नहीं था जिसमें मेरे चाचा ने लिखा था कि उसका भीख का धंधा खूब चल रहा है। अगर मेरे पास कोई काम धाम नहीं है तो मैं भी उनके पास चला जाऊँ। एक भिखारी द्वारा भेजी गई चिट्ठी के लिफाफे को लेने के लिए यह सब किया गया। बात कुछ हजम नहीं हो रही है। खैर, हजम तो करनी ही होगी, क्योंकि ऐसा करने के सिवा और कोई रास्ता नहीं है। पुलिस यहाँ आ गई है। अब मुझे यहाँ से चलना चाहिए, क्योंकि यहाँ से मुझे अस्पताल पहुँचना है, जहाँ मैंने कल एक आदमी को भर्ती कराया था। शायद उसे अब तक होश आ गया होगा। लेकिन तुम होश की बात कर रहे हो तिरंगा। कल से मैं उसके कल से उसके शरीर में जुम्बिश तक नहीं हुई। गनीमत यह है कि यह अभी तक ज़िंदा है। डॉक्टर, उस इसके कपड़ों में से कोई I card या इसके शिनाख्त की कोई चीज़ मिली? नहीं, सिर्फ़ थोड़ा सा सामान मिला। तुम उसे देख लो, तुम शायद उसमें से कोई क्लू निकाल सको।
ये रहा वह सामान। कुछ पेन, कुछ रुपए, कुछ सिक्के और यह क्या? प्लास्टिक का एक गोल कैप, एक ऐसा कैप जिसे बड़े कैमरे के लेंस के ऊपर इसलिए लगाया जाता है ताकि लेंस को धूल मिट्टी और चोट से बचाया जा सके। लेकिन यह कैप इसकी जेब में आया कैसे? कैमरे से फ़ोटो खींचते समय जब लेंस से कैप हटाया जाता है तो बहुत से लोग कैप को खोने से बचाने के लिए उससे जेब में रख लेते हैं। मैं तो ऐसा ही करता हूँ। इसने भी किया होगा। एग्जैक्टली ऐसा ही हुआ है डॉक्टर। यानी जिस समय इस पर हमला किया गया उस समय इसके पास कोई कैमरा था। इस बात से इसकी पहचान करने का मुझे एक तरीका सूझा है डॉक्टर। क्या मैं इसके हाथों की जांच कर सकता हूँ? क्यों नहीं? तिरंगा ने बड़ी ही बारीकी से उसके हाथों की जांच की तो इसके सीधे हाथ के अंगूठे और आगे की दो उंगलियों पर हल्के हल्के दबाव दबा दबाव के निशान हैं। यानी इसका संबंध ज़रूर लिखने पढ़ने से रहा है, क्योंकि आदमी के अंगूठे और आगे की दोनों उंगलियों पर निशान तभी पड़ते हैं जब वह लगातार पेन से लिखता है। पेन अंगूठे और इन्हीं दो उंगलियों की सहायता से पकड़ा जाता है। और इस बात को मैं कैमरे की बात से जोड़कर यह कह सकता हूँ कि ये शख्स कोई रिपोर्टर है। हो सकता है, लेकिन क्या इस तरह इसके घर तक पहुँचा जा सकता है? कोशिश की जा सकती है। मैं इस शहर से छपने वाले हर अखबार से इसका पता करता हूँ कि उनका कोई रिपोर्टर तो गायब नहीं है। और इसके लिए मुझे हर अखबार के कार्यालयों के धक्के खाने होंगे। तिरंगा अपनी खोज में जुटा हुआ था। और कोई अपनी। रिटायर्ड मेजर प्रताप सिंह का बंगला यही है। हमें अपने मतलब की चीज़ यहीं मिलेगी। सामने कुत्ता खड़ा है। अब नहीं खड़ा रहेगा। दोनों के अंदर पहुंचने में ज़्यादा देर नहीं लगी। यह कर्नल का स्टडी रूम है, यही होगा वह। ये रहा। मैं भी यहाँ हूँ। अपने हथियार के साथ। Hands up. बहुत खूब मेजर साहब, बहुत चौकन्ने हो तुम। लेकिन क्लोरोफॉर्म के सामने चीते तक का चौकन चौकन्नापन बेकार साबित होता है। ओह! धाएं! लिफाफा उठाकर यहाँ से फटाफट निकलो। ठहरो हुजूर, हम भी तो आपकी राहों में खड़े हैं आपसे मुक्कालात करने के लिए। बस तिरंगा, अब बात भी हो गई और मुक्कालात भी। अब ऐसा कर सो जा, बहुत गहरी नींद। ओह, वह मुझे बेहोश करना चाहता है। मुझे अपनी सांसों को रोककर उसे नाकाम और अपने वारों से उसे बेबस करना होगा। और ये काम मुझे जल्दी करना होगा, क्योंकि मैं ज़्यादा देर तक अपनी साँसें तक, साँसें नहीं रोक सकता। ओह, तू सांस रोककर क्लोरोफॉर्म के प्रकोप से बच रहा है। देखता हूँ तू ऐसे कब तक बच पाएगा। ओह, उसने तो मुझ पर क्लोरोफॉर्म की बारिश ही कर दी और साथ ही वह इस बात का ख्याल भी रख रहा है कि मैं वार करने के लिए उस तक ना पहुँच पाऊँ। इस तरह तो मैं वाकई उसके वारों से नहीं बच पाऊँगा, क्योंकि आखिर मैं कब तक अपनी साँसें रोके रखूँगा और अगर मैंने सांस ली तो मैं बेहोश होने से नहीं बचूँगा, क्योंकि यहाँ तो क्लोरोफॉर्म ने वातावरण में हर जगह क्लोरोफॉर्म फैला रखा है। एक मिनट, यहाँ इतना सारा क्लोरोफॉर्म फैला हुआ है, लेकिन फिर भी क्लोरोफॉर्म पर उसका कोई असर नहीं हो रहा। क्यों? उसने अपनी नाक और मुँह पर फ़िल्टर लगा रखा है। यही फ़िल्टर, वही फ़िल्टर उसे बेहोश होने से बचाए हुए है। मुझे उस फ़िल्टर को वहाँ से हटाना होगा, अगर मुझे अपने आप को बचाना है तो, क्योंकि अब किसी भी क्षण मेरी साँसें से मेरा कंट्रोल हट सकता है। तिरंगा जानता था कि वह काम मुश्किल था, लेकिन साथ ही यह भी जानता था कि उस काम के किए बिना बचना मुश्किल था, इसीलिए उसका वह काम करना ज़रूरी, बेहद ज़रूरी था। और जैसे ही वह काम पूरा हुआ, वैसे ही क्लोरोफॉर्म लहरा कर नीचे गिरा। बेचारा जिस क्लोरोफॉर्म को साथ लेकर फिरता था, उसी ने बंटाधार कर दिया। अब मुझे इसके दूसरे साथी को देखना है। ओह, वह तो यहाँ भी नहीं दिख रहा, यानी वह भाग निकला। लेकिन वह यहाँ से ले क्या गया? ये बात मेजर साहब से पता लग सकती है, लेकिन उसके लिए पहले मुझे इन्हें होश में लाना होगा। विस्फोट विस्फोटक थी तिरंगा के लिए वह जानकारी। यहाँ भी लेटर का ही चक्कर है। ओह, क्या हो रहा है ये? कोई सिर्फ लेटरों को पाने के लिए पैसे को पानी की तरह बहा रहा है। चक्री और क्लोरोफॉर्म नामक ऐसे विलन्स को हायर कर रहा है कि वह किसी भी तरह असफल ना हो। मुझे इस रहस्य की तह तक पहुँचना होगा और चूँकि वे लेटर उपलब्ध नहीं है, इसीलिए फ़िलहाल आगे बढ़ने का एक ही रास्ता है कि मैं इस एरिए के मुख्य डाकघर से संपर्क करूँ और मामले की तह तक पहुँचने की कोशिश करूँ। उस एरिया के मुख्य डाकघर तक पहुंचकर तो तिरंगा और भी ज़्यादा हैरान रह गया। यह तो वही डाकघर है जहाँ से परसों रात एक आदमी लहूलुहान निकला था। वह यह मामला तो और भी ज़्यादा पेचीदा हो गया है लगता पेचीदा हो गया लगता है।
खैर, अपनी जांच शुरू करता हूँ, देखता हूँ सामने क्या आता है। अपनी जांच के सिलसिले में तिरंगा को सिर्फ एक ही काम की चीज़ हाथ लगी, एक बूढ़ा डाक कर्मचारी। मेरे पिताजी स्वतंत्रता सेनानी थे। उन्होंने मुझे पाठ पढ़ाया था कि तिरंगे के लिए अगर जान भी देनी पड़ी तो पीछे मत हटना। आप जैसे लोगों पर मुझे ही नहीं सारे देश को गर्व है बाबा। मुझे आपसे सिर्फ थोड़ी सी जानकारियाँ चाहिए। आप यहाँ से चिट्ठियों की छटनी छटनी करने, उन्हें वितरण के लिए भेजने वाले बापू हैं। आपको पिछले दो चार दिनों में कोई असाधारण बात नजर आई? हाँ, तीन दिन पहले कुछ हुआ तो था। मैं तीन लिफाफों को शाम को अपनी टेबल पर छंटनी के लिए रख गया था। उस समय उन पर पाँच पाँच रुपये के डाक टिकट लगे हुए थे। अगले दिन सुबह जब मैंने उन तीनों लिफाफों को देखा तो उनमें पाँच पाँच रुपए का एक एक टिकट और लगा हुआ था। उस समय मुझे मुझे बड़ा अजीब सा लगा। काम ज़्यादा होने के कारण मैंने उन लिफाफों को अलग रख दिया। लेकिन बाद में मैं उन्हें देख नहीं पाया, क्योंकि जब मैं लंच करने चला गया तो डाकिया दूसरे पत्रों के साथ उन लिफाफों को भी लेकर वितरण करने निकल गया। बिना मोहर लगाए? मोहर यहाँ पड़ी रहती है। मुझ बूढ़े की मदद करने के चक्कर में वह अक्सर अपने इलाके के पत्रों और लिफाफों पर अपने आप भी मोहर लगा लेता है। उस दिन भी उसने ऐसा ही किया होगा। लो, वो आ गया, उसी से पूछ लेते हैं। बात वही थी जो उस बूढ़े ने बताई। अंकल का काम कम हो, इसीलिए मैं ऐसा करता ही रहता हूँ। उस दिन भी मैंने ऐसा ही किया। ये भी नहीं देखा कि साधारण लिफाफे पर पाँच पाँच की दो टिकटें क्यों लगी है। माना कि साधारण लिफाफे पर पाँच की एक ही टिकट लगी होती है, लेकिन वजन के हिसाब से लिफाफों पर कहीं कहीं टिकटें लगी होना आम बात है। और वैसे भी ये काम देखने वाले विभाग अलग है। लिफाफे वहीं से क्लियर होकर अंकल की डेस्क डेस्क पर आते हैं। इसलिए यहाँ लिफाफों पर लगी टिकटों की संख्या देखने का कोई मतलब नहीं होता। ओह, यानी अगर वे लिफाफे डाकिया यहाँ से उठाकर नहीं ले जाता तो उनकी जांच हो सकती थी। बिल्कुल, मैं तो वह जांच करता ही ऐसा करने के लिए। मैंने इनके पते भी अपने जहन में नोट कर लिए थे। क्या आप मुझे वे पते बता सकते हैं? क्यों नहीं, बूढ़े ने पते बताए तो। तिरंगा ऐसे उछला जैसे ग्यारह लाख वोल्ट का करंट लगा हो। क्या हुआ? बताने का समय नहीं है, क्योंकि मुझे तुरंत पहुंचना होगा उस तीसरे एड्रेस पर, और वह एड्रेस है B dash five slash one six eight, Sultanpuri, Delhi forty one. नहीं, मैं तुझे अपने जीवन भर की कमाई नहीं ले जाने दूंगा। मुझे कोई ऐसी चीज़ नहीं चाहिए जिसे तूने कमाया है। मैं तो यहाँ कुछ और ही लेने आया हूँ और मैं नहीं चाहता कि तू मेरे काम में कोई अड़चन खड़ी करे, इसलिए तुझे रास्ते से हटाना ज़रूरी है।
इस अनोखे केमिकल की मदद से जो मेरे पीठ पर टंगे यंत्र से पिघले कांच की तरह बाहर निकलता है और मेरे शिकार पर गिरकर तेज धमाका करता है। ओह! बुड़ुम! मेरा यंत्र काम कर गया तो इसका मतलब यह नहीं कि तू शिकार करने में भी सफल हो। तेरा यंत्र काम कर गया तो इसका मतलब यह नहीं कि तू शिकार करने में भी सफल हो गया। वाऊ, तिरंगा आ गया। बहुत गलत समय पर आया। तेरे साथ इसे भी मेरा शिकार बनना होगा। मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं है। मेरे ख्याल से तुम्हें भाग कर अपनी जान बचानी चाहिए। हाँ हाँ हाँ। उसका यहाँ से भागना ज़रूरी था। अब मैं अकेला इससे आराम से निपट लूँगा। ओह! उसके यहाँ से भाग जाने से मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मुझे जो चाहिए वो यहीं मौजूद है। मैं जानता हूँ, लेकिन यहाँ मैं भी तो मौजूद हूँ। तुझे तो मैं अभी नामौजूद कर दूँगा। धमाके करने वाला केमिकल उसकी पीठ पर टंगे यंत्र से होकर निकल रहा है और उसका बनना और निकलना निरंतर जारी है। मुझे उसके इस यंत्र को तोड़ना होगा। और इसके लिए मुझे अपनी ढाल को ऐसे विशेष एंगल में फेंकना होगा कि वह मेरा मनचाहा काम कर दे। कड़ाक! नहीं, टूटा मेरा यंत्र। लेकिन तूने उसे तोड़ने की कोशिश करके दिखा दिया है कि मुझे जल्दी से जल्दी तेरी हड्डी पसली तोड़ देनी चाहिए। धमाकों की संख्या बढ़ाकर। ओह, अब इसके यंत्र में पहले से ज़्यादा तेज़ी से धमाके वाले केमिकल तैयार होने लगा है और इसी के साथ मेरे लिए मुसीबत पहले से ज़्यादा बढ़ गई है। और यह मुसीबत और भी ज़्यादा बढ़ जाएगी अगर मैंने इसका हल नहीं किया तो। लेकिन इसका हल होगा कैसे? विस्फोट करने वाला केमिकल उसकी पीठ पर टंगे यंत्र से तैयार होकर और यंत्र से जुड़ी रबड़ की नलकियों से बाहर निकल रहा है और धमाके कर रहा है। यानी उसके यंत्र में इस केमिकल का लगातार निर्माण जारी है, चाहे वह बाहर निकले या ना निकले। लगातार बनने वाला यह केमिकल अगर उस यंत्र से बाहर निकले ही नहीं तो क्या होगा? देखते हैं, या तो कुछ नहीं होगा या होगा बड़ा धमाका। म, म, मेरा यंत्र नष्ट हो गया। कैसे? मैं बताता हूँ। मैंने रबड़ की नल नलकियों पर अपनी स्टील नायलो मैं बताता हूँ। मैंने रबड़ की नलकियों पर अपनी स्टील नायलो रोप लपेट दी थी। उस रोप ने नलकियों पर कसकर उस उनसे केमिकल को निकालने का मार्ग बंद कर दिया।
केमिकल के निकलने का मार्ग बंद हो गया, लेकिन यंत्र में उसका बनना बंद नहीं हुआ, इसलिए उस यंत्र में यह विस्फोट होना ही था। अब मेरे घूसों के विस्फोट तेरे चेहरे पर होंगे और उनसे तू किसी भी हाल में बच नहीं पाएगा। जल्द ही हो गया चित। अच्छा है, अब मैं आराम से देख जा पाऊंगा कि आखिर इस लेटर में ऐसा क्या है जिसके पीछे बड़े बड़े धुरंधर पड़े हुए हैं। ओह सक! अपनी कामयाबी के नशे में तू दुश्मन को कमज़ोर समझने की भूल कर गया। बस यही तू ऐसी गलती कर गया जो तुझे नाकामयाब और मुझे कामयाब करेगी। ओह! तिरंगा ने अपनी आंखें खुली रखने की बहुत कोशिश की, लेकिन रख नहीं पाया। जब तक तिरंगा की आंखें देखने लायक हुई तब तक देर हो चुकी थी। ओह, तीसरा लिफाफा भी हाथ से निकल गया। इसी के साथ सारे रास्ते बंद हो चुके हैं, अपराधी तक पहुंचने वाले भी और और उन लिफाफों का रहस्य जानने वाले भी। एक मिनट, शायद अभी एक रास्ता बाकी है। यह, और इसे जल्दी से जल्दी होश में आना होगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं और मिलते हैं तिरंगा की इस कॉमिक के अगले भाग में। तब तक के लिए good bye, thanks for watching.